हॉकी का जादूगर या जादूगरी का हकदार, मेरे ख्याल से दोनों। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ मेजर ध्यानचंद के बारे में, जिनका आज जन्म दिवस है। मेजर ध्यानचंद का जन्म 29 अगस्त 1905 को प्रयागराज में हुआ था। इनके पिताजी प्रथम ब्राह्मण रेजिमेंट के सूबेदार थे। प्रथम विश्व युद्ध छिड़ा और 1914 में ये विदेश चले गए लड़ाई करने के लिए। बाद में इनकी माताजी इनको झांसी लेकर के सपरिवार चली आई। बाद में जैसे ही पिताजी विश्व युद्ध समाप्त होने के बाद लौटे तो पता चला कि उनके पुत्र ने छठी कक्षा से ही पढ़ाई लिखाई छोड़ दी है। उनका खेल कूद में उसी समय से बहुत मन लगता था। किसी तरीके से 1922 में सिपाही में, भारतीय सेना के सिपाही में वे भर्ती हुए और 1926 तक आते आते उन्हें अपने खेल का अर्थात हॉकी का गुरु भी मिल गया। बाला तिवारी जी उनके गुरु थे, जिनकी देखरेख में मेजर ध्यानचंद ने अपनी खेल कूद की पहली शिक्षा शुरू की। उनके गुरु बाला तिवारी उनको देखते थे कि वे चाँद की ही रोशनी में खेला करते थे और खेल कूद में बड़ी लगन से वो खेलते थे। चाँद की रोशनी में खेलने की वजह से उन्होंने इनका नाम मेजर ध्यानचंद रख दिया, जबकि शुरू से ये मेजर ध्यान सिंह के ही रूप में जाने जाते थे। हालाँकि उस समय वो वे मेजर नहीं थे, उस समय मामूली से वो सिपाही थे। इनकी जर्नी की असली शुरुआत होती है 1926 में, जब ये पहली बार न्यूजीलैंड के दौरे पर जाते हैं। हॉकी के खेल में उन्होंने क्या कमाल वहाँ पे वो दिखाते हैं। 21 मैच में 18 मैच भारतीय भारतीय टीम जीतती है, दो मैच ड्रॉ होता है और सिर्फ़ एक मैच भारतीय टीम हारती है। तब से तो मेजर ध्यानचंद का हॉकी के खेल में डंका ही बज जाता है। इसके बाद शुरू होती है असली जर्नी। 1928 के एम्स्टर्डम के ओलंपिक में भारतीय टीम मेजर ध्यानचंद उसमें एक सदस्य होते हैं और उनके सदस्यता में ही भारतीय टीम क्या कमाल वहाँ पर दिखाती है। आप रिकॉर्ड सुनेंगे तो आश्चर्यचकित रह जाएँगे। वहाँ पर भारतीय टीम का ज़बरदस्त प्रदर्शन रहता है और ऑस्ट्रिया को छह ज़ीरो से, बेल्जियम को नौ ज़ीरो से, डेनमार्क को पाँच ज़ीरो से, स्विट्जरलैंड को छह ज़ीरो से और फाइनल मैच में हॉलैंड को तीन ज़ीरो से भारतीय सेना हरा देती है। तभी से पता चलता है और इनका सेना में प्रमोशन भी हो जाता है। ये उस समय लांस नायक से नायक बन जाते हैं।
1932 में इसके बाद अगली जर्नी होती है और 1932 में अगला ओलंपिक अमेरिका के लॉस एंजल्स में खेला जाता है। उसमें भी भारतीय टीम अपना परचम लहरा देती है और फाइनल मैच में अमेरिका को 24-1 से वो भारतीय टीम परास्त कर देती है। यहीं से मेजर ध्यानचंद का भारत ही नहीं बल्कि देश विदेश में हर हॉकी प्रेमी उनको ध्यान से देखता है और पूरे देश विदेश में उनका नाम हो जाता है। मेजर ध्यानचंद को अमेरिका पहुँचाने के लिए यहाँ तक कि पंजाब नेशनल बैंक से हॉकी फेडरेशन लोन लेती है और किसी तरीके से बंगाल हॉकी फेडरेशन कुछ पैसे की जुगाड़ करके इनको भेजती है। अब आता है 1936 का समय। 1936 में बर्लिन ओलंपिक, हिटलर का पूरे विश्व में उस समय ज़बरदस्त बोलबाला था। हिटलर ने हॉकी मैच को प्रोपेगेंडा के भी रूप में वो देखते थे और पूरे देश में धूमधाम से हॉकी मैच की तैयारी हो रही थी। भारतीय टीम का प्रतिनिधित्व करने का मौका, कप्तानी करने का मौका मेजर ध्यानचंद को मिला और मेजर ध्यानचंद ने बखूबी, हालाँकि पहला मैच होता है, इसमें अपने संस्मरण में मेजर ध्यानचंद बताते हैं कि वो प्रैक्टिस मैच जर्मनी के साथ होता है और भारतीय टीम चार एक से हार जाती है। पूरे ड्रेसिंग रूम में भारतीय टीम के जितने भी सदस्य थे वो दुख के मारे खाना नहीं खाते हैं और मेजर ध्यानचंद कहते हैं कि मैं जब तक जीवित रहूँगा तब तक इस हार को मैं भूल नहीं पाऊँगा। और यह भी धोखा दिया जाता है कि जर्मनी की बी टीम ने ये मैच खेला था, ए टीम तो उससे भी ज़्यादा मज़बूत होगी जो फाइनल मैच खेलेगी। यह सिर्फ़ एक प्रोपेगेंडा था जो भारतीय टीम को अपने से कमतर दिखाने के लिए जर्मनी के द्वारा चलाया जा रहा था। लेकिन फाइनल में जर्मनी की बी टीम ही आती है और तब उनकी चालाकी देख करके भारतीय टीम की आँख खुल जाती है। इसके पहले सारे प्रतिद्वंदियों को हराते हुए भारत और जर्मनी का बर्लिन में फाइनल मुकाबला होता है। ये मुकाबला तो वास्तव में देखने लायक था और मेरे लिए वास्तव में जब मैं मेजर ध्यानचंद की जीवनी पढ़ रहा था तो पढ़ने के दौरान मुझे ये सबसे अच्छा दृष्टांत लगा। फ़र्स्ट हाफ़ तक भारतीय टीम सिर्फ़ एक गोल कर पाती है। बाद में सेकेंड हाफ़ का मैच जब शुरू होता है तो उसके बाद भारतीय टीम दनादन दनादन करके चार गोल दाग देती है और उस समय स्कोर होता है भारतीय टीम का पाँच गोल से भारतीय टीम उस समय आगे रहती है। हिटलर आधे मैच के बाद ही दुख के मारे मैदान छोड़ करके चले जाते हैं। आ, दे, वो, वो खेल देख नहीं पाते हैं। इसके बाद गुस्से में जर्मनी की टीम के जो गोलकीपर थे वो अपने हॉकी स्टिक से मेजर ध्यानचंद के चेहरे पर एक स्टिक लगाते हैं, उनकी एक दांत टूट जाती है। स्ट्रेचर पर किसी तरीके से मेडिकल वो असिस्टेंस ले करके आते हैं और भारतीय टीम बहुत ज़्यादा उस समय गुस्से में थी, लेकिन मेजर ध्यानचंद ने कहा कि हम गांधीगिरी दिखाएँगे, यदि हम भी यही काम करेंगे, रिटेलिएट करेंगे, टिट फॉर टैट करेंगे, तो उस टीम में, जर्मनी टीम में और भारतीय टीम में क्या अंतर रह जाएगा। इसके बाद की तो कहानी सुनकर के आप लोग बिल्कुल खुश हो जाएँगे। वास्तव में मेजर ध्यानचंद को कई बार ये मौका मिलता है कि वो जाएँ और उनके गोल पे, उनके गोल पोस्ट पे वो गोल दाग दें। छह बार ऐसा मौका मिलता है, लेकिन वो छोड़ देते हैं और जर्मन खिलाड़ियों को छकाते हुए वे पुनः अपनी तरफ़ बॉल ले आते हैं। तो वास्तव में ये खेल बहुत ही शानदार था और 1936 के बर्लिन ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम 8-1 से जीत जाती है। लेकिन जब बम्बई भारतीय हॉकी टीम पहुँचती है तो उनके स्वागत के लिए सिर्फ़ दो लोग आते हैं। इसे देख करके ध्यानचंद जी को बहुत ज़्यादा दुख होता है, क्षोभ पहुँचता है। जिस हॉकी टीम का पूरे विश्व भर में इतना नाम था, उसके स्वागत के लिए सिर्फ़ दो व्यक्ति। लेकिन वो फिर भी हार नहीं मानते हैं। कहा जाता है कि वो बहुत ही संकोची स्वभाव के थे, लेकिन बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ थे और बहुत सामान्य और मृदु स्वभाव के व्यक्ति थे। बहुत ज़्यादा तो वो किसी से घुल मिल नहीं पाते थे, लेकिन अपने शांत स्वभाव के लिए वे सब में लोकप्रिय थे, सब उनको जानते थे। 1947 की एक बात है, जब बाबू केडी सिंह अफ्रीका के दौरे पे पूरी भारतीय हॉकी टीम गई थी, तो मेजर ध्यानचंद बाबू केडी सिंह को एक पास देते हैं और पास देने के बाद ही वे अपने गोल की, अपने गोल पोस्ट की ओर लौटने लगते हैं बिना देखे कि बाबू केडी सिंह ने विपक्षी दल में गोल दागा कि नहीं। जब उनसे पूछा जाता है कि आपने ऐसा क्यों किया, तो कहते हैं कि इतने अच्छे पास देने के बावजूद भी यदि बाबू केडी सिंह गोल नहीं कर पाते तो उन्हें भारतीय हॉकी टीम में रहने का कोई हक नहीं है। मेजर ध्यानचंद के बारे में ये बोला जाता है, कई बार लोग बोलते थे कि वे अपने हॉकी स्टिक में, जापान की टीम ने कहा कि वे अपने हॉकी स्टिक में गोंद लगा करके आते हैं ताकि बॉल उनके हॉकी स्टिक में बिल्कुल चिपक जाती है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं थी। यहाँ तक कि एम्स्टर्डम ओलंपिक के बाद हॉलैंड की टीम ने उनके हॉकी स्टिक को तोड़वा दिया और ये चेक किया कि कहीं उनके हॉकी स्टिक में चुंबक तो नहीं लगा है, लेकिन ऐसी कोई भी बात नहीं थी।
ये सिर्फ़ उनकी जादूगरी थी, उनकी फंतासी थी, उनकी फनकारी थी, जिसके माध्यम से वो पूरे विश्व के अपने हॉकी के प्रशंसकों में भारत ही नहीं बल्कि पूरे विश्व भर में वे जाने गए। हिटलर ने 1936 की ओलंपिक में एक बहुत ही महत्वपूर्ण मैं बात बता रहा हूँ कि 15 अगस्त 1936 को यह फाइनल ओलंपिक का मैच खेला गया था। कोई नहीं जानता था कि उसके 11 साल के बाद उसी दिन भारत को स्वतंत्रता मिलेगी। लेकिन पंकज गुप्ता टीम के मैनेजर थे। उस समय कांग्रेस का झंडा ही चलता था क्योंकि राष्ट्रीय तिरंगा झंडा स्वीकृत नहीं हुआ था। वे भारतीय खेमे में आकर के उनको कांग्रेस का झंडा खिलाड़ियों को दिखाते हैं और कहते हैं कि जीत लो, ये जीत जाओगे तो तुम जंग जीत जाओगे। और भारतीय टीम का हौसला अफजाई होता है और भारतीय टीम क्या छकाकर जर्मन खिलाड़ियों को धोती है। इस इन सारे खेल को देखने के बाद में वास्तव में मेजर ध्यानचंद का योगदान उभर करके सामने आता है। 1949 में वे प्रथम श्रेणी के हॉकी से संन्यास ले लेते हैं, लेकिन उनका योगदान कभी भी भूला नहीं जा सकता है। 1956 में उनके योगदान के लिए पद्म भूषण उनको भारत सरकार के द्वारा प्रदान किया जाता है। इसके बाद में जब भारतीय हॉकी टीम बहुत ज़्यादा उम्दा प्रदर्शन नहीं करती है तो जो मेजर साहब हैं उनको काफ़ी दुख होता है। सबसे पहले तो आप जानते हैं कि पहले वो सिपाही के रूप में भर्ती हुए, फिर लांस नायक के रूप में भर्ती हुए, फिर नायक के रूप में भर्ती हुए, फिर वो लेफ्टिनेंट बने, कैप्टन बने और अंत में सूबेदार, फिर मेजर। तो एक तरीके से उनको ऑनरेरियम प्रमोशन दिया गया और इसलिए वो मेजर ध्यानचंद के रूप में जाने जाते हैं। एक व्यक्ति की जितनी भी प्रशंसा की जाए उतनी कम है, क्योंकि मेजर ध्यानचंद ने बहुत ही कम समय में पूरे भारतीयों का दिल जीत लिया अपने शांत स्वभाव से, अपने मृदुल स्वभाव से। उन्होंने झांसी में लोगों की हॉकी खिलाड़ियों की एक टीम बनाई और बराबर वे उन्हें प्रशिक्षण देते थे। कम पैसे में, अभाव में उन्होंने पूरे भारत के लिए खेला। 1956 में उन्हें पद्मश्री से जब अवार्ड जब उनको दिया गया तो वे बहुत ज़्यादा प्रफुल्लित थे, बहुत ज़्यादा खुश थे। उनके परिवार के सदस्य, उनकी पत्नी जानकी देवी से जब बीबीसी की टीम ने एक बार बात की तो वो कह, वो उन्होंने कुछ संस्मरण की घटनाएँ, घटनाओं को साझा किया। उन्होंने कहा कि जब वो कोलकाता गए थे तो एक प्लेयर ने गुस्से में हॉकी स्टिक से उनके पैर पर खेल के दौरान मार दिया था, लेकिन फिर भी उन्होंने कोई रिएक्ट नहीं किया। उन्होंने कहा कि इसका जवाब हम खेल से देंगे और उन्होंने उसके बाद चार गोल दागे। तो ये थे मेजर ध्यानचंद, ये था उनका स्वभाव। आज की युवा पीढ़ी को उनसे बहुत कुछ सीखने की जरूरत है। कभी भी खेल में निराश होने की जरूरत नहीं है और खेल को खेल भावना, प्रेम भावना और दोस्ती से ही के ही लिहाज से खेला जाना चाहिए। तो ये था मेजर ध्यानचंद का पूरा का पूरा सरल जीवन, सादा जीवन। एक बात मैं और आपसे साझा करना चाहता हूँ कि एक बंबई में जब एक नेशनल लेवल का मैच हो रहा था तो उस मैच को देखने के लिए पृथ्वीराज कपूर आए थे। पृथ्वीराज कपूर के साथ एक बहुत बड़े गायक भी आए हुए थे। जब आ, हाफ़ मैच खत्म हो गया, मैं आपको बता दूँ मेजर ध्यानचंद के भाई रूप सिंह भी ओलंपियन थे और 1936 के फाइनल ओलंपिक में रूप सिंह भी वहाँ पे खेला करते थे। तो पृथ्वीराज कपूर के साथ में गायक सहगल आए हुए थे और जब गायक सहगल ने हाफ़ तक का मैच देखा तो उन्होंने रूप सिंह से कहा कि आप दोनों इतने अच्छे खिलाड़ी हैं और मैं एक भी गोल नहीं दे पा, देख पाया। इतने में रूप सिंह और ध्यानचंद कहते हैं कि क्या मैं जितने गोल करूँगा उतने गाने आप हमारे लिए गाएँगे? तो उन्होंने स्वीकार कर लिया कि हाँ, जितने गोल आप करेंगे उतने गाने मैं आपको सुनाऊँगा। इसके बाद सेकेंड हाफ़ में चौदह गोल दागे गए और चौदह गोल दागने के बाद में सैगल को गाना सुनाना पड़ा। उसके कुछ अंश मैं आप सभी के सामने शेयर करता हूँ कि जब दिल ही टूट गया हम जी कर क्या करेंगे, जब दिल ही टूट गया हम जी कर क्या करेंगे, जब दिल ही टूट गया। इस तरीके से आ, उन्होंने कई सारे चौदह गाने सुनाए और सारे खिलाड़ियों को घड़ी भेंट की। लेकिन इसके बाद की कहानी दुखदाई है। इतने अच्छे प्लेयर, विश्वविख्यात प्लेयर, जब भारतीय हॉकी टीम अच्छा प्रदर्शन नहीं कर रही थी और कहीं ना कहीं भारतीय हॉकी में राजनीति का प्रवेश हो चुका था और क्रिकेट भी छोटे-मोटे खेल के रूप में उस समय उभर रहा था, तो भारतीय हॉकी टीम के अच्छे प्रदर्शन ना होने के वजह से मेजर साहब काफी बीमार चल रहे थे और इसी बीमारी वश उन्हें लिवर कैंसर हो गया और पहले तो झांसी के हॉस्पिटल में उन्हें भर्ती कराया गया, बाद में एम्स के जनरल वार्ड में उनको भर्ती कराया गया। कई उनके जब साथी उनसे मिलने के लिए गए तो उन्होंने देखा कि वो बहुत ही तंगहाली में जीवन व्यतीत कर रहे थे और बहुत ही मुश्किल और दयनीय कंडीशन में वो जी रहे थे। इतने बड़े अंतर्राष्ट्रीय हॉकी प्लेयर के साथ इतना खराब जीवन, पूरे मीडिया को उनके मित्रों ने बुला लिया और कहा कि आप देख लीजिए कि देश का इतना अच्छा प्लेयर और इस तंगहाली में जीवन व्यतीत कर रहा है। उनके एक प्रशंसक जब उनसे मिलने के लिए गए तो हॉस्पिटल में उन्होंने कहा कि मेजर साहब, क्या मैं आपके साथ एक तस्वीर खिंचवा सकता हूँ?
इतने में मेजर साहब ने मना कर दिया। लोग उन्हें दद्दा के नाम से जानते हैं क्योंकि वो पंजाब रेजिमेंट से वो वे खेलते थे और उन्होंने कहा कि नहीं, मेरी एक तस्वीर नहीं ले आ, मत लीजिए। जब उनके प्रशंसक ने पूछा ऐसा क्यों, उन्होंने कहा कि वास्तव में उस समय उन एक जींस पैंट पहने हुए थे जो कहीं-कहीं से फटी हुई थी, उनकी कमीज भी फटी हुई थी। उन्होंने कहा कि मेरे इस हालात के फोटो आप जब साझा करेंगे लोगों के साथ तो लोगों का हॉकी पर से विश्वास उठ जाएगा और वो बहुत ज़्यादा दुखी होंगे। और इस तरीके से ये उनका स्वभाव था, उनको इस तरीके से कठिन परिस्थितियों से गुजरना पड़ा। लेकिन फिर भी पूरे देश भर में जो राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाएगा वो काफी धूमधाम से मनाया जाएगा। इस दिवस को राष्ट्रपति भवन में द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार और राष्ट्रीय खेल पुरस्कार भी दिया जाएगा। तो पूरे पूरे के पूरे जितने भी खेल के प्रशंसक हैं, दीवाने हैं, उन सब के लिए बहुत महत्वपूर्ण अवसर है। और मेजर ध्यानचंद को जो भारतीय ओलंपिक संघ ने पूरे शताब्दी का प्लेयर उनको घोषित किया और वास्तव में उनका सरल सादा स्वभाव और जीवन हम सभी के लिए प्रेरणादायक है और विशेष करके भारतीय हॉकी मेजर ध्यानचंद का ऋणी है। तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस पर इतना, आप सभी को नमस्कार।